बिहार की राजमीती और उपंदर कुस्वाहा एक स्फ्लोक था दिनकर का याचना नहीं अब रन होगा जीवन जया की मरन होगा लगता है इंडिये में अब कुस्वाहा की जगर नहीं है कम से कम कुस्वाहा ऐसा अब मान के चल रहा है दिली पहुचे थे मोदी से मिलने के लिए समय नहीं मिला रसमीरती की पंक्तिया वह फिर से यादा रहेंगे याचना नहीं अबरन होगा जीवन जया की मरन होगा ग्यारा तारिक से ग्यारा दिसंबर से सीट काली इन सत्र संसब में शुरू होगा इससे पहले मोधी सरकार के मंत्री मंडल का एक विकेट गिरना तैय लग रहा है कौन सा विकेट होगा आपको पता ही है उपेंद्र कुस्वाहा इस्तीफा देंगे ये साफ लग रहा है कि जब एरपोर्ट पर उपेंद्र कुस्वाहा पहुंचे थे तो उन्होंने पत्रकारों से बात की बहुत सारी बाते कहीं ओफ लाइन में उन्होंने पत्रकारों से कहा इस्तीफा मैं नहीं मेरे कारे करता देंगे ये मेरा डिसीजन नहीं है ये मेरे कारे करताओं का डिसीजन है कि मैं NDA में रहूँगा कि नहीं रहूँगा 6 दिसंबर को 6 दिसंबर को ये आखरी समय है जिस दिन उपेंद्र कुस्वाहा एंडिये से मंत्री मंदर से इस्तीफा दे सकते हैं इस डेट को नोट कर लिजेगा क्योंकि हम आगे बताएंगे आपको कि ये डेट क्यो जरूरी है फिलाल आपको ये बता दें कि दिली जाने के बावजूद उपेंद्र कुस्वाहा से नरेंद्र मोदी ने बात चीत नहीं की नरेंद्र मोदी ने उपेंद्र कुस्वाहा को वो सांतवना नहीं दी जो उन्हें चाहिए थी उन्हें जो seat चाहिए थी, उन seat के लिए उन्होंने deadline दे दिया था NDA में अब सबसे बड़ी बात यह है कि नितीज कुमार लगतार उपएंदुकुसवाहा पर हमलावर थे कही न कहीं से उपएंदुकुसवाह के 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 उ नहीं मिल रही है, अगर आप स्वभाविक नहीं मौसूस कर रहे हैं इंडिये में, तो इस्तिफा क्यों नहीं दे देते हैं, इस्तिफा दीजिए उसके बाद हमारी बुराई कीजिए, अब बात यहीं आकर बिगड़ जाती है, जब इस तरह की बात भाजपा से आती है, ये ब से इस्तिफा दे सकते हैं, क्यों देंगे ये भी हम बता दिये हैं आपको, और सबसे भी बात, च्छो तारीक को ही क्यों, ये अगले वीडियो में आपको हम बताएंगे, बने रही न्यूज बिहार और भारत लाइव के साथ धन्यवाद.